नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल success place में। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे FullForm की, जो इंपॉर्टेंट वर्ड्स है StockMarket से रिलेटेड उसके FullForm, और जो शॉर्ट में हम उसके बारे में थोड़ा आपको बताते हैं एकदम शॉर्ट में। फिर आप अगर कमेंट करते हैं, अगर आपको ज़रूरत है, मतलब अगर आप जानना चाहते हैं तो हम इसे डिटेल में भी बताएंगे, तो आप कमेंट कीजिए, बताइए कि आप अगर इस डिटेल में जानना चाहते हैं तो हम इसे डिटेल में भी बताएंगे। पिछले दो वीडियो में हमने बताया था आपको जो FullForm, उसे आप अगर नहीं देखे हैं तो चैनल पर जा कर के देख सकते हैं। हमारे चैनल success place पे जाइए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। वीडियो पे लाइक बहुत कम आता है तो वीडियो को लाइक अवश्य कीजिए, क्योंकि यह हमें मोटिवेट करता है आपके लिए अगले वीडियो को बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज हम पिछले वीडियो में हम 1 से लेकर 11 तक बताए थे, आज हम 12 से बताएंगे। तो सबसे पहले हमारा 12 में क्या है, एसेट अंडर मैनेजमेंट AUM। ये क्या हो गया हमारा एसेट अंडर मैनेजमेंट। तो एसेट अंडर मैनेजमेंट क्या होता है, जो मार्केट वैल्यू होता है हमारा किसी भी, मतलब म्यूचुअल फंड हो गया, जो भी हो गया, हमारा ब्रोकर हो गया, तो उसका जो हमारा क्लाइंट के बिहाफ पर जो मतलब क्लाइंट हम म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करते हैं तो उस म्यूचुअल फंड का जो टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन होता है, मतलब जो मार्केट वैल्यू होता है उस समय, उसे हम एसेट अंडर मैनेजमेंट कहते हैं। दूसरा है हमारा 13 नंबर में ECS, electronic clearing service. जैसे आप शेयर को बाय और सेल करते हैं, तो जैसे आप सेल करते हैं तो जो शेयर है आपके डीमैट अकाउंट से निकल करके वो जो बाय करता है उसके डीमैट अकाउंट में चला जाता है। तो ये प्रक्रिया जो की जाती है ये डिजिटल फॉर्म में की जाती है। और यहाँ पर जो हमारा क्लियरिंग का काम करती है वो कौन करती है, NSDL, CDSL और जो ब्रोकर है आपका, और NSE BSE, ये तीनों इस प्रोसेस में शामिल रहता है। तो जो इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस होता है कि कौन बाय किया कौन सेल किया, ये जो आप शेयर को बाय करते हैं सेल करते हैं, ये आपको पता नहीं होता है कि आपने शेयर किससे बाय किया और आपने किसको सेल किया, लेकिन आपके ब्रोकर को पता होता है और जो आपका एक्सचेंज है NSE BSE उसको पता होता है, और जिसके पास आपका डीमैट अकाउंट CDSL या NSDL। Electronic clearing service क्या हो गया कि आपका शेयर किसको फिर देना है, आपने सेल किया तो कौन बाय किया उसे के डीमैट अकाउंट में भेजा जाता है डिजिटल फॉर्म में, तो इसे हम इलेक्ट्रॉनिक क्लियरिंग सर्विस कहते हैं। उसके बाद आता है ASM, additional surveillance measure. ASM तब लगाया जाता है जब हाई लो वेरिएशन होता है, मतलब बहुत ही हाई लो वेरिएशन या close to close price variation होता है। जब close to close price variation होता है तब उस पर ASM लगाया जाता है। और ASM लगाने पर क्या होता है कि आपको जो ट्रेड करते हैं उसमें कोई मार्जिन नहीं दिया जाता है, आपको 100% मार्जिन पे करना पड़ता है, मतलब 100% आपको पे करना पड़ेगा तभी आप उसमें ट्रेड भी कर सकते हैं। तो ये होता है हमारा ASM। दूसरा होता है GSM, graded surveillance measure लगाया जाता है। तो इसके अंतर्गत ब्रोकर और जो हमारा ट्रेडर होता है उसको एक एडिशनल अमाउंट पे करना पड़ता है। GSM तब लगाया जाता है जब किसी शेयर का प्राइस बहुत ही ज़्यादा तेज़ी से बढ़ता है, मतलब प्राइस में तेज़ मूवमेंट देखने मिलता है, तब GSM लगाया जाता है। उसके बाद आता है 16 में CMP, current market price. Current market price क्या होता है? जिस समय आप स्टॉक देख रहे हैं उस समय स्टॉक का प्राइस क्या है उसे हम करेंट मार्केट प्राइस कहते हैं। तो जिस समय आप किसी स्टॉक के प्राइस को देख रहे हैं उस समय जो स्टॉक का प्राइस होगा उसे करेंट मार्केट प्राइस कहते हैं। उसके बाद आता है EBIT. EBIT होता है हमारा earning before interest and tax, मतलब जो प्रॉफिट होता है किसी भी कंपनी का इंटरेस्ट पे करने के पहले और टैक्स पे करने के पहले। उसके बाद आता है ROI, return on investment. जैसे आपने 1000 रुपीज़ का इन्वेस्टमेंट किया है तो उस पर आपको कितना रिटर्न मिला उसे हम ROI कहते हैं, return on investment. EFT, electronic fund transfer. Electronic fund transfer मतलब पहले जो शेयर हुआ करता था वो फिजिकल फॉर्म में हुआ करता था, मतलब आप कोई शेयर खरीदते थे तो वो आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाता था कि आपने 10 शेयर बाय किया इस कंपनी का, ब्रोकर के द्वारा दिया जाता था। लेकिन अब जो हमारा होता है ये डिजिटल फॉर्म में होता है, मतलब आप कोई भी शेयर खरीदते हैं तो वो आपके डीमेट अकाउंट में डिजिटल रूप में रहता है। तो ये जो शेयर आप जब सेल करेंगे तो दूसरा कोई जो बाय करेगा उसके डीमेट अकाउंट में जाएगा, तो किस रूप में जाता है? डिजिटल रूप में। और इस ट्रांसफ़र को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र, क्योंकि इलेक्ट्रॉनिक रूप से होता है तो इसे हम इलेक्ट्रॉनिक फंड ट्रांसफ़र कहते हैं। या आजकल आप जो ऐप है, ऐप के माध्यम से फ़ोन पे, गूगल पे के माध्यम से भी आप अपने बैंक अकाउंट से रुपया ट्रांसफ़र करते हैं अपने ट्रेडिंग अकाउंट में, तो उसे भी हम क्या कहते हैं? Electronic fund transfer. उसके बाद आता है CAGR, compound annual growth rate. Compound annual growth rate, compound annual growth rate क्या होता है? जैसे हमारा 1000 रुपीज़ का मैंने इस इन्वेस्टमेंट किया किसी म्यूचुअल फंड में, तो एक साल बाद जो हमारा अमाउंट होता है उस पर, मतलब जो हम उस पर इन्वेस्टमेंट पर जो रिटर्न प्राप्त करते हैं, रिटर्न को भी अपने प्रिंसिपल वैल्यू में जोड़ देते हैं। रिटर्न को प्रिंसिपल वैल्यू में जोड़ दिए, अब उस जो जोड़ने के बाद हुआ, मतलब रिटर्न को प्रिंसिपल वैल्यू में जोड़ने के बाद दूसरे साल उस पर हम रिटर्न को कैलकुलेट करेंगे। तो इस तरह से जो हम रिटर्न कैलकुलेट करते हैं, हर साल जो रिटर्न होगा उस साल का जोड़ते जाते हैं प्रिंसिपल वैल्यू में, फिर उस मतलब जो टोटल अमाउंट आता है उस पर फिर अगले साल का रिटर्न कैलकुलेट करते हैं। तो इस तरह के कैलकुलेशन को हम क्या कहते हैं? Compound annual growth rate. इस तरह का कोई भी अकाउंटिंग वर्ड यूज नहीं किया जाता है जो हमारा फाइनेंस है उसमें, लेकिन एक जनरली हम लोग यूज करते हैं कैलकुलेशन करने के लिए, मतलब कंपेयर करने के लिए जो रेवेन्यू होता है, जो प्रॉफिट होता है कंपनी का। लेकिन अकाउंटिंग में ये सारा चीज़ यूज कभी नहीं किया जाता है।
उसके बाद आता है TSR, total share holders return. जितना किसी भी कंपनी का टोटल शेयर होल्डर्स है उस पर जो रिटर्न प्राप्त होता है उसे हम TSR मतलब टोटल शेयर होल्डर्स रिटर्न कहते हैं। तो टोटल शेयर होल्डर्स जिसमें हमारा क्या आ जाएगा, FIs, FPI, domestic, DII और जो हमारा रिटेल इन्वेस्टर है, तो सारे जोड़ करके जो हमारा प्रमोटर्स है सबको जोड़ करके टोटल शेयर होल्डर होगा, उस पर जो रिटर्न प्राप्त होगा उसे हम टोटल शेयर होल्डर रिटर्न बोलेंगे। उसके बाद आता है हमारा ROIC। ROIC ये क्या हो गया हमारा, ROIC return on invested capital. Return on invested capital मतलब कितना कैपिटल आपने इन्वेस्ट किया उस पर रिटर्न। उसके बाद आता है RONA, return on net asset, मतलब वही हमारा जो पहले साल का रिटर्न आया उसको हम प्रिंसिपल वैल्यू में जोड़ दें तो हमारा जो टोटल एसर्ट होगा उस पर रिटर्न। वही कह रहा है रिटर्न ऑन नेट एसर्ट, जो हमारा नेट एसर्ट होता है, जो रिटर्न होता है उसको ऐड कर दें या लॉस होता है तो उसको ऐड कर दें, उस पर जो फिर रिटर्न होगा उसे हम कहेंगे रिटर्न ऑन नेट एसर्ट। या कोई कंपनी है उसका जो रिटर्न है मतलब हमारा उसका जो एसर्ट है माइनस जो लाइबिलिटी है उसको कर दें, लाइबिलिटी को माइनस कर दें तो वो हो जाएगा नेट एसर्ट, तो नेट एसर्ट पे रिटर्न। उसके बाद ROS, return on sales. Return on sales मतलब जो सेल्स हो रहा है उस पे रिटर्न, मतलब कितना का सेल हो रहा है, कितना का कंपनी सेल कर रही है, उस सेल पे कितना का रिटर्न प्राप्त कर रही है। उसके बाद ADTV, average daily traded volume. आप जो किसी भी शेयर का जब देखिएगा चार्ट, जैसे मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर, तो वहाँ आपको वॉल्यूम लिखा हुआ मिलेगा कि टुडेज वॉल्यूम is इतना, तो वो क्या है, एवरेज ट्रेडेड वॉल्यूम उस डे का। उसी तरह जब 5 डे का वॉल्यूम देखिएगा तो आपको एवरेज ट्रेडेड वॉल्यूम दिखाई देगा, क्योंकि जैसे आज का वॉल्यूम तो आपने देख लिया, फिर कल का वॉल्यूम अलग था, परसों का अलग था, सारा वॉल्यूम अलग था, लेकिन 5 डेज़ का जब वॉल्यूम आप देखते हैं तो क्या होता है, 5 डे के कुल वॉल्यूम को जोड़ देते हैं और 5 से डिवाइड कर देते हैं तो वो हो गया 5 डे का एवरेज वॉल्यूम। उसी तरह से हम 20 डे का एवरेज वॉल्यूम निकालते हैं, 200 डे का एवरेज वॉल्यूम। तो इस तरह से एवरेज वॉल्यूम से हम कंपेयर करते हैं स्टॉक्स के मोमेंटम को। तो ये हो गया एवरेज डेली ट्रेडेड वॉल्यूम। आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, क्योंकि आजकल मनी कंट्रोल के वेबसाइट पर आपको हर चीज़ जो होता है रेडीमेड रूप से, मतलब कैलकुलेट किया हुआ आपको मिल जाता है। तो वो जहां आप देख सकते हैं सारे एवरेज ट्रेडेड वॉल्यूम हर चीज़। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आएगा, तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।